ले रहे हैं, किच-किच कीछ वाल है, कहाम नहीं काच़ देखा रहे हैं? पीछे से लाइट ठोड़ो, पकड़ो मतले, दुम्लों लाइट को पकड़ेते हैं? सब्सक्राइब करें मैं जोर नहीं हुँ, मैं कोई क्रिमिनल नहीं हुआ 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 है हुआ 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 है ख़ब थी कि पंजाब की पुलीस आपको डूंते आई भी पर आपको डून नहीं पाई तो कितनी सच्चाई है इस बाद में और आप कैसे क्लाइफाई करें देखें मुझे मीडिया से पता चला है कि मैं अरेस्ट हो गई हूँ और मेरे खिलाफ कोई केस है और मेरा वारन निकला है मुझे बिल्कुल भी नहीं कुछ पता कि मेरे खिलाफ कोई केस है या कोई वारन निकला है या पंजाब की पुलीस या फिर बारा मुलकों की पुलीस मुझे ढूंड रही है मैं खुद शौक हूँ मुझे खुद नहीं पता मेरे घर कोई पुलिस नहीं आई ना मुझे कोई वारंड मिला है ना कोई पर्चा मिला है ना कोई समन मिला है ना मुझे पता भी नहीं कि मेरे खलाफ कोई केस है तो आप ने कुछ कमेंट किया था एक वो एक कॉंटेक्स में था आपके एक फ्रेंड को बचाने के लिए अपको तो आप कहीं आपको रिग्रेट होता है कि आपने जो कमेंट किया नहीं करना था कि अब यह एक इस बाद बहुत आगे बगे लिए ने मिकार जी को बचाने के लिए और उनको बचाने के लिए गए साल उनके घर में कोई लड़की गुज गई थी I don't know some model or something I don't know abuse कर रही थी तो उनके से उन पर allegation लगा रही थी तो उनका मुझे call आया था कि राखी आप देखे मेरे घर में यह incidence हुआ है मुझ पर उन्होंने किया था तो वैसे वह पहले जैसे नहीं रहे हैं उनमें काफी चेंजिस आ गए काफी बड़े सालीबिटी बन गए बहुत अच्छे गाने उनकी हिट होए इस नंबर वन सिंगर तो मैंने का ठीक है मैं प्रेस बुला के उन्होंने मुझे इजाज़त दी कि आप प्रेस बु बचाने गई और मैं फखी यहन गई यहनुद मुझे कोई रिग्रेट नहीं दो अज भी ररीग्रेट नहीं है और मैं कोई गिल्टी नहीं हूँ मैंने सिर्फ यही बुला कि पहले इंसान बुरा होता है, बुरा होता है मतलब कुछ गलत हो जाता है, लेकिन जब उन्हें अकल आ जाती है, या उन्हें पता चल जाता है कि he was wrong, तो you know, कहने मतलब था, मैंने उनको बिल्कुल, मतलब ये भगवान वालमी जी के बारे में, मैंने एक उदारन दिया था, एक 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 जामपल दिया था, जो बचपन से में किताबों में पढ़ती आ रही हूँ, भाई साब, मैं बचपन से किताबों में पढ़ती आ रही हूँ, किताबों में मैंने ये स्टोरी पढ़ी थी, बहुत ही प्यारी स्टोरी थी, बगवान वालमी जी के बारे में, सिब मैंने अखले नहीं और मैंने मेरे घर में कोई प्रिंट मशीन नहीं है जो मैंने चापी हो को इस्टोरी आप लोगों नहीं पड़ा होगा आप सबने पड़ा होगा कि जिन्होंने रामायन लेकी भगवन वाल मिकी जी उनके लाइफ में क्या हुआ था क्या हुआ था कैसे वह जंगल करते हो यह सरी चीजे कतल करते हो तो क्या आपके बीवी और आपके जिन के लिए आप यह कमाते हो यह शिकार करते हो तो क्या आप यह आपके पाप में भागिदार होंगे तो उन्होंने का मैं अभी पूछ के आता हूं मैंने यह स्टोरी पड़ी है तो वह पूछने गई त तो उन सब ने कहा के नहीं हम आपके पाप में भागिदार नहीं होंगे तो उसी वक्त से उन्होंने वो सारी चीज़े छोड़ दी और वो सादू संत बन गए और उन्होंने रामाएंड लिखी और आज हम भगवान राम को जानते हैं जस्ट बगवान वालमिकी जी तो मेरी य के यह एक उदारन था किसी को चोच पॉंचाने के मेरा मैरा कोई भी मतलब नहीं था अफने उत भयान जी आतskते हैं या भी अभी आप यह खुनी माफी माखTוח हूं या मैंने कुछ गलत बोला मैंने माफी इसलिए जीए माएंगे चाहते हूं कि पही ना कहीं कहीं और मेरी मेरियों जैसे कहीं से थोड़ा भी होट हुआ यह तो मैं माफिय मांगती हैं यह फ्रति किया गया था था प्रेटिंग किया गया था बहुत पॉल जाए थे मैं आपको बताना चाहती हूं कि लास्ट एर जब ये इसी घर में इसी सोफे पर बैठे हुए जब ये सब जगे ये भगवान वालमी के बारे में जब वीडियो गया था तो लुधियाना से बहुत जगे से वालमी के समाज के लोगों ने मुझे फोन किया मुझे इतनी धंकी मैं आज आपको बताना चाहती हूं एक साल से मेरे पीछे पढ़े लेकिना हमेशा एग्नौर किया मुझे धंकी दी मुझे अभ्यूज लैंग्वेज इसकरी मुझे कितना गंदा-गंदा कहा गया मैंने हमेशा एग्नौर किया मैंने का भाई अगर मुझसे रेखा बनवल ज जो है वो मुंबई में हैं वालमी की समाज की अध्यक्ष्य हैं तो उन्होंने मुझे का राकी जो आप कहीं से भी गलत नहीं हो आप टेंशन मतलो मैं उनको संभालूंगी फिर भी उन्होंने का हम आपको लुदियाना बुलाएंगे हम आपके साथ क्या क्या करेंगे आप सो पूरी कोशिश कर ली पूरी कोशिश कर ली उन्होंने मुझे धंकी दिया लेकि मैंने मैं चाहती तो उनकी वाइस रिकॉर्ड करके मैं भी पुलिस सेशन में जाके यह सब कर सकती थी उनके खलाफ केस कर सकती थी लेकि मैंने नहीं किया जाने दो जाने दो लेकिन उन्होंन आरए को तयार हूं Technology को प्रोस्ते है कि आफ एच्यूर्ली तॉप मैं सब्सक्राइब कर रहे दमाए तो नोले चार बसाब भी सब्सक्राइब सकतीट कि कि कहीं सब Kingdom अगर मैं तो लोग में अना करके आते हैं पैसे गहर चलाते हैं लोग में हम अनुख प peculiar करtा यह सबकर दो चाहिसे करा है तुछ गृदा हुसा अजर्पिन आया है तो आपको करीब के पूरी सेशन में जाना चाहिए तो मैं बांगूर नगर में भी गई ओषिवार पूरी सेशन में भी गई और जाके बोला कि मैंने इस सर अगर मेरे मेरे खिलाफ कोई केस है शायद वारन निकलाए तो सर मुझे वारन दीजिए तो उनोंने बहुत अपके ख कोई बहुत बड़ी गुंडी हूँ या फिर मैं मैंने कोई बिल्डिंगे ब्लास्ट करी है या मैं देश के गदार हूँ कौन हूँ मैं मैं क्या हूँ मुझे क्यों बार बार कहा जा रहे है कि राकी गॉट आरेस्टेड राकी जेल में गई क्यों मैंने क्या किया है मैंने सब 빠ßer ख़र रेप के इतने सारे मेरे में चीज्जी में आज मुझे केते कि मैं पॉब्लिसिटे स्टंड करती मैंने नहीं कีया कभी इतन मुझे नहीं जरौत है अब हमाचि कैंसर पिडिकों की मदध करती यूंत अब नहीं दिखाया पूरा घर चलाती हूं और मुझे तो काम भी नहीं मिलेगा ऐसे तो अगर ऐसे बार-बार मेरे साथ होता रहा मेरा नाम बदनाम होता रहा मुझे तो काम भी नहीं मिलेगा ना कोई टीवे पे काम देगा ना कोई स्क्रीन पे काम देगा अगर ऐसा मेरे साथ होता रहा तो मुझे कोई मेरा कसूर बता है कि मैंने क्या किया है कि एडलाइन्स आ रहे कि पुलीस ढून रही है मुझे क्यों डून रही है मुझे पुलीस इतनी बड़ी पंजाब की पुलीस नाम है तो क्या एक मेरे घर नहीं डून सकती मेरे हाथों में पर्चा नहीं दे सकती कि आपके खिलाफ वारंट है आपके खिलाफ केस है आप बताईए मेडम आपके खिलाफ केस है या नहीं है अभी बता चलाए कि मेरे खिलाफ केस है आपको कोई डेट दी गई है उसके पहले नौ मार्च को दी गई जबी कोई डेट आपको मुझे तो मीडिया से मुझे मीडिया से ही पता चलाए कि नौ मार्च या चार मार्च या पता नहीं कि मुझे डेट है मेरी मुझे तो खुद नहीं पता बड़ एक बात है कि देखें यहां पे तो आप पू भी बोले चू भी बोले तो भी केस हो जाता है ऐसा क्यूं मुझे समझ में नहीं आता है क्या जट साहब कहते हैं कि इसार्टिस को लेकर आओ उनको पकड़के अरस्ट करके लेकर आओ जट साहब ची क्या आप यह की जट साहब किया जज साहब ने क्या ये फैंड आट किया कि पुलिस ने जाके उन आर्टिस्ट को हाथ में पर्चा दिया की नहीं अगर मैं कहीं सभी गुनेगार हूं तो मुझे जेल को जाए मैं खुद कहती हूं अगर मैं कहीं सभी गुनेगार हूं इंदुस्तान की जनता ने मुझे हमेशा सपोर्ट किया है, हिंदुस्तान की मीडिया आज की भगवान है, सच्छाई सामने लाती है, तो मीडिया को मैं कहना चाहती हूँ, सबसे बड़े जच तो आप ही हैं, तो आप बताएं मेरा कहां से गुनेगार हूँ, अगर कुछ पड़ेगा नो कोई कहेगा का अच्छा बगवान वाल में की जिकी स्टोरी ये थी, मैंने वो किताब पड़ी और मेरे दिमाग में उदारन, एक उदाहरन, एक एक जामपल, वही आया, और मैं कहीं भागी नहीं हूँ, मैं हिंदुस्तान की बेटी हूँ, यहां की बेटी पंजाब पुलीस से मेरी मुलाकात नहीं हुई, मैं खुद पुलीस सेशन में अपने आपको सरंडर करने गई, बांगुर नगर ओशिवारा, जब हमें शक होता हमारा लौ है, जब आपको शक है कि आपके पर कोई केस है, तो आपको जाना पड़ता है, पुछने के लिए को कोई केस है मेरे पर, आप समझ रहे हो, और मुझे पंजाब की पुलीस नहीं मिली, मुझे कोई अरेस वर्न नहीं मिला, मुझे कोई परचा नहीं मिला, मेरे घर में लोगों को बुलाओ, पुछो, इनको बुला लो, मेरे घर में लोगों को, मेरी माम को बुलाओ, किसी को न मेरा घर है, मीडिया कबसे मेरा घर जानती है, सब जानते हैं, मेरे घर में मुझे कोई भी लेटर नहीं आया, कुछ भी नहीं आया, और आया तो फिर हम लोग फिर में इतना कोई प्राब्लेम ही नहीं होता, मैं तो एक वकिल कड़ा कर देती न, एक वकिल कड़ा कर देती मैं, अगर मुझे कोई समन मिला होता तो मुझे हम लोगों को क्यों सताया जा रहा है मुझे नहीं पता एक सेलिब्रिटी को क्यों सताया जा रहा है भाई साब मैं सलमान खान नहीं हूँ मुझे पबलिसिटी पाके आपको कुछ नहीं मिलेगा मैं एक साधारा विक्ती हूँ, एक नॉर्मल हूँ, मैं सलमान खान, शारुक खान, आमिर खान, मैं नहीं हूँ, वो बहुत बड़े लेजंट है, हिंदुस्तान के, बहुत बड़े आर्टिस्ट है, मैं एक मामुली इंसान. प्रण organs आर्टिस्ट